हेलो फ्रेम्स, मेरे यूट्यूब चैनल की इप्रूव और नॉलेज में आप दरी का स्वागत है फ्रेम्स, आज मैं बुंदी की रेस्पी ले कराएं हूं इसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेश्टी होता है इसे आप कभी भी प्रिशाद के रूप में या कभी भी श्वीट खाने का मन हो तो फड़ाग से घड़ पे बनाईए बच से बड़े सभी से पसंद करेंगे तो इसे आप जरूर ट्राइ कीजिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कॉमेंट करना मत पूरी तो चलिए हम इसे बनाना चुरू करते हैं बुंदी बनाने के लिए हमने एक बॉल बेजन लिया है यानि कीजने का आटा इंग्लिस में इसे ग्राम फ्लॉड भी बोलते हैं तो अब हम क्या करेंगे सबसे पहले एक बोल पे ऐसे एक ज़ारनी रख लेंगे यह भी प्रोशिश बहुत तरूरी है बुंदी के लिए इससे क्या होता है बेजन में जो दाने दाने जैसे होते हैं वह अच्छे से ज़ारने के बाद फूट जाते हैं फिर तो इसकी ग्वोल बनाने में बहुत आसानी होती है तो आप देख सेकते हैं अच्छा मच की मदद से ऐसे बेजन जार ले रहे हैं मैं आपको यही भी खाने के लिए यह प्रोसेस बताई आप देख सकते हैं बेजन में ऐसे रोड़े बन जाते हैं यानि कि बेजन बहुत बाड़ीक होता है तो पॉड़र बनाते टाइम यह थोड़ा सा रोड़े बनाते हैं चोड़ा जाता है तो इसे हम जार लेते हैं फूट जाता है इसी के लिए यह प्रोसेस आपको दिखाया यह बिल्कुल वेश्ट नहीं होता है पर यह दाने फूट गए आपने देख लिया हमने बेजन जार लिया है अब चलिए हम अगला प्रोसेस चुरू करते ह हैं तो सबसे पहले हम इसमें फानी डाल कि एक बेटर बनाएंगे तो हम थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे और ऐसे बेसन को घो Нेखे एक सांथ में ज्यादा पानी नहीं डालना है नहीं तो रम्स पर जाते हैं फिर तो बूंदी अच्छे से नहीं तयार होती है तो ऐसे हम थोड़ा थोड़ा पानी डालके और इसका मेटर तयार करेंगे यहां हम पीचाहें तो आप ऐसा विक्स हैं विक्स लेके और इससे भी वेटर तयार कर सकते हैं तो आपके पास है तो इससे कीजियर नहीं तो चमच से भी यह तैयार हो जाता है अब हम थोड़ा सा और पानी डालेंगे और अच्छे से भीट करेंगे हमें इता भीट करना है कि लिए चुछ करें ह subt25 करेंगे और पानी करी दी के लिए मत्या केवल मच्टर छोड़के उससे कड़वा टेश्ट आता है और इसे हम अच्छे से फेंट लेंगे u sis jakie आता मेत, आप देख सकते हैं यहां पे 5 पूद कलर लिये, इसमें बीन्कुल ज्यादा नहीं दा आप नहीं भी डाल सकते हैं फोड़ा सा देखने में न यहां पे यूज कर रहे हैं आप अच्छे से घोल में अगेश के करेंगे तो इससे ढोलने में हमें 1.5 मिनट लगेगा. तभी अच्छे से ये कलर मिक्स होगा. आप देख सकते हैं, चैंज हो गए अपना भेशन का गोल का कलर. तो इससे हम अच्छे से भेंट लेंगे. हमने कलर को अच्छे से बेशन में मिक्स कर लिया है. जब तक अपना बुंदी का बेशन रेश्ट करता है तब तक हम लोग चाचली प्यार कर लेते हैं तो चलिए हम गैस के तरफ चलते हैं गैस में हमने एक बॉल रख लिया है उसमें हम डालेंगे एक कटोरी शकर आपको ज्यादा मीठा पसंद है तो चार चमल शकर और बढ़ा दीजिए और मेडियम मीठा पसंद है तो यह परफेक्ट माप है हम लोग घड में मेडियम ही खाते हैं इसके लिए सही माप लिया है हमें भरके पानी नहीं लेना है आप जिस बर्तल से मेजर करें यही माप रखिए हम सक्कर में पानी को डाल लेंगे गैस को आउन करके और चलाते हुए हम सक्कर को गलाएंगे नहीं तो पेंदी में सक्कर लग जाता है आप देख सकते हैं हमें चलाते हुए शक्कर को पिखला लिया है अब हम इसे 2-3 मिनट दर तेज फ्लेम पे उबालेंगे हमें चाचनी नहीं चुहिए ज़स्ट इसमें हलका सची चिपाहट आना है उतना ही हमें इसे वाइल करना है यह भी प्रोसेस हम चलाते हुए करेंगे यह 3-6 मिनट में हो जाता है अपने फ्लेम के उपर होता है तो चलिए हम आपको 3 मिनट बाद दिल के बताते हैं अपने देख लिया हमने 3 मिनट तक चाचनी को उबाल लिया है तो यहां पर मैं एक पर आपको बता देती हूँ चमज को हमने ठंडा होने दिया हाथ को ऐसे चाचनी में डुग वाया अंगली को फिर ऐसे बस यह लश लश लग रहा है यानि कि जैसे अपना मद लगता है वैसे ही चिपचिपा हुआ है कोई तार नहीं बन रही है तो बस ऐसी ही चाचनी चाहिए हमें बुंदी के लिए अ अब हम इसमें डालेंगे पींच अब हम इसमें डालेंगे एक पींच फूड कलर यहां पे आप केसर भी डाल सकते हैं पर फूड कलर से कलर थोड़ा बढ़ियां आता है हमें केमरे में भी खाना है तो हम फूड कलर यूज कर रहे हैं अब देख लीजे अपनी चाचनी का कलर कितना बढ़िया हुआ है अब हम इसमें डालेंगे दो पूटी हुई इलाजची और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे चाशनी अपनी तयार है हम फ्लेम को आफ कर लेंगे और चलिए हम बुंदी बनाना शुरू करते हैं 10 मिनिट हो चुके हैं चलिए हम अपना बुंदी का वेटर चीप कर लेते हैं अब देख सकते हैं अपनी वेटर अच्छे से फूल चुकी है और यह अच्छी कंसिस्टेंसी में आ गई है अगर आपकी वेटर गार ही हो तो एक चमस पानी जालके फिर से खूल लीजिए अगर अ बुंदी बनाने के लिए हमें कैसे जाड़े की जडूरत होती है हमने यह जाड़ा लिया है उपर से तो यह बिल्कुल चिकना है पर पीछे के तरफ यह थोड़ा सा फॉइंट के रही आपको दिखा देती हूं यही तरीका है कि अपनी बुंदी हलवाई जैसे गोल को तैया जाड़ होती है यहां पे आप चाहें तो तद्दू कस्का भी यूज कर सकते हैं पर मेरी पास ऐसा जाड़ा अबलेवल है तो मैं इससे बना के आपको दिखाती हूं तो चलिए हम गैस के तरफ चड़ते हैं तेल को हमने गैस पे गरम होने के लिए रख दिया था तेल अपन चाहिए अब हम इसके ऊपर चाहड़ा रखेंगे और बोल में से हम एक चोटी का टोड़ी हो या कोई चम्मच हो उसमें से बेटर लेंगे और इसके बीचों बीच डाल देंगे आप देख सकते हैं हमने चाहड़ा की दूरी न ज्यादा उंचा रखा है न ज्यादा न जिक और कितनी बारी की से यह बुंदी गिर रहा है पिलकुल गोल गोल हलवाई के जैसे हमें इसे न ठक ठक करने की ज़रूरत पर रही है और नहीं हमें इसे हीलाने की एक बार में जि अईसे हटा लेंगी आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया अपनी गुंदी तैए है पताना होता हैं कि यह बहुत छोड़े चोड़े दाने में गितने हैं तो बहुत जल्दी सिख जाता है इसे हम आराम आराम से इसे चलाते हुए और निकाल रहेंगे आपको कैसे पता चलेगा कि अपनी बुंदी पक चुकी है इसमें से हलकी सिखानक की आवाज आएगी आपको चलाने में भी हलका दीखेगा तो आप समझ जाएए कि अपनी बुंदी अच्छे से तैयार हो चुकी है आप देखिए इतनी गोल्ड गोल्ड कालर इसका देखिए यह अपनी मुल्डी तैयार है इससे हम एक्ष्ट्रा तेख दीख हुए और एक प्लेट में निकाल लेंगे ऐसे हम धाड़े से इसको कि खानके एक्ष्ट्रा तेख दीरा के निकाल लेंगे यहां पे मैं आपको दूसरा टिप्स बताना चाहूँंगे अगर हम दूसरी बार बुंदी डाल रहे हैं चाहे कोई भी ठाड़ा हो या कद्दू कर सो उसको हम अच्छे से कर लेंगे अब देख लिजे हमने जाड़े को अच्छे से पीछे से क्लीन कर लिया है फिर हम इसको तेल पर ऐसे रखेंगे और दूसरी कटोरी से हम थोड़ा थोड़ा बेटर इस पर गिराते जाएंगे अब देखिए कितनी आसानी से अपनी बुंदी गिर रही है तो आपने देख लिया हमने कितनी गोड़ गोड़ बुंदी बना के तयार कर लिया है ना जादा बड़ा है ना जादा छोटा है एक तर मेडियन साइज के बुंदी हमने बना के तयार कर लिया है अब हम इस बुंदी को चाशनी में ला लेंगे जो हमने पहले ही दयार करके रखा है तो यहाँ पर हम इस बुंदी को ऐसे चाशनी में सोर देंगे जब यह बुंदी चाशनी को अब्जॉब करेगी तो और थोड़ा सा साइज इसका बढ़ जाएगा अब हम इसे ऐसे चमच से मिक्स कर लेंगे अब देखिए हमने कितना चाशनी बनाया था उसमें अच्छे से अपनी बुंदी आ चुकी है इसका कलर देखिए कितना बढ़ियां आया है अब हम इसे धाक के दस मिनट के लिए छोड़ देंगे फिर आपको दिखाएंगे तो चरिए हम बुंदी सर्व कर लेते हैं मैं आपको दिखा दे रही हूं अपनी बुंदी ने अच्छे से रस को अउब्सर्व कर लिया है और यह तम रश्यदार बुंदी तयार हुई है आप भ्यान से देखिए बिलकुल फोटल जैसे आप इसको प्रिशाज के लिए बना यह बहुत ही टेस्टी डसमिरी तयार हुई है तो चदिए हम इसको प्लेटिंग कर लेते हैं तो फ्रेंब्स आप आपने देख लिया बुंदी की रस्वी बनाना कितना आसान है हमने कितनी आसानी से घरения बुंदी बनाना के तयार गिया तो इस इस रेस्पी को आभी जुरू ट्राइ कीजिए और मेरी चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंग करना मत भूलें, भिन्मेवाद